सो इन दिस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं ग्लोकोमा कंडीशन के बारे में। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम देखते हैं कि GLAUCOMA कौन सी कंडीशन होती है। तो GLAUCOMA एक आइज़ की कंडीशन होती है जिसमें कि जो इंट्राऑकुलर प्रेशर है वो इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, एबनॉर्मली इंक्रीज़ होता है, जिसके वजह से नर्व, जो नर्व सेल है मतलब नर्व है वो डैमेज हो जाती है। कौन सी नर्व? ऑप्टिक नर्व, जो ब्रेन को आइज से कनेक्ट कर रही है, वो वाली नर्व होती है ऑप्टिक नर्व, तो वो डैमेज हो जाती है इंट्राऑकुलर प्रेशर के एबनॉर्मली हाई होने की वजह से, ठीक है। इस, इस कंडीशन मतलब उस कंडीशन को कहते हैं GLAUCOMA. अब इसका कॉजेज़ है, जो एक्वस प्रोडक्शन है वो ज़्यादा हो जाता है, वो हम लेटर ऑन देखेंगे कि कैसे ज़्यादा हो जाता है, क्या कंडीशन होती है, ठीक है, हम लेटर ऑन देखेंगे। फिर आप देखेंगे हम रिस्क फैक्टर। सबसे पहले है फैमिली हिस्ट्री, फिर है African American race, old age, diabetes mellitus, cardiovascular disease, migraine syndromes, myopia, eye trauma, prolonged use of topical और सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। अगर ये सारे चीज़ें मतलब प्रेजेंट है किसी पर्सन में तो उसका मतलब ज़्यादा चांसेस हैं कि GLAUCOMA होने के, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि कितने टाइप्स के होते हैं GLAUCOMA. सो फर्स्ट टाइप का GLAUCOMA है ओपन एंगल GLAUCOMA. अब हम इसके बारे में देखेंगे। ओपन एंगल GLAUCOMA में जैसे यहाँ पे दिख रहा है कि जो एरो है ये पाथ दिखाया गया है फ्लूइड के फ्लो होने का, ठीक है। तो जो ट्रैबिकुलर मैशवर्क है वहाँ पे ब्लॉकेज हो जाता है पार्शली और कम्प्लीटली, जिसकी वजह से जो फ्लूइड है वो ट्रैबिकुलर मैशवर्क से पास नहीं हो पाता है, कैनाल ऑफ स्क्लैम में नहीं जा पाता है, ठीक है। तो ये क्या होता है फिर वापस रिटर्न होता है और आइस के अंदर ही इंट्राऑक्यूलर प्रेशर जो है वो मतलब इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। वहाँ पे प्रेशर, क्योंकि अब फ्लूइड बाहर निकल ही नहीं पा रहा है तो प्रेशर अंदर ही लगेगा। तो यहाँ पे मतलब बेसिकली आपको यही लर्न करना है कि ओपन एंगल GLAUCOMA में जो ट्रैबिकुलर मैशवर्क है वो ब्लॉक हो जाता है, इसके वजह से जो इंट्राऑक्यूलर प्रेशर है वो इंक्रीज़ हो जाता है और उसके वजह से ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाती है। तो ये है ओपन एंगल GLAUCOMA. सो अब नेक्स्ट है एंगल क्लोजर GLAUCOMA, इसके बारे में हम देखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं जो फ्लो है फ्लूइड का वो इरिस के लेंस में अटैच होने की वजह से या फिर क्लोज होने की वजह से फ्लो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। यहाँ पे से आगे जा ही नहीं पा रहा है। ट्रैबिकुलर मैशवर्क तो दूर की बात है, ये इरिस को ही क्रॉस नहीं कर पा रहा है। इरिस जो है वो लेंस से चिपक चुका है, उसके वजह पार्शली और कम्प्लीटली, उसके वजह से जो फ्लूइड है वो फ्लो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। ओपन में क्या होता है, फ्लूइड फ्लो तो हो पाता है पर ट्रैबिकुलर मैशवर्क से नहीं हो पाता है, ठीक है। इरिस के सामने से तो निकल जाता है पर जो ट्रैबिकुलर मैशवर्क है वहाँ पे ब्लॉकेज है। पर जो क्लोज वाले में क्या होता है, इरिस जो है वो लेंस से कम्प्लीटली और पार्शली अटैच हो जाता है, जिसकी वजह से फ्लूइड आगे फ्लो ही नहीं हो पाता है। तो इसके वजह से भी जो फ्लूइड है वो वापस आइस के अंदर ही इंट्राऑक्यूलर जो प्रेशर है वो उसको इंक्रीज़ कर देता है, जिसकी वजह से ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाती है, ठीक है। ये हो गया एंगल क्लोजर ग्लोकोमा। अब हम देखेंगे नॉर्मल टेंशन ग्लोकोमा। जो नॉर्मल टेंशन ग्लोकोमा होता है थर्ड टाइप, वो मेंशन तो नहीं है बट उसके बारे में आपको बता देती हूँ। जो नॉर्मल वाला होता है उसके अंदर इंट्राऑक्यूलर जो प्रेशर होता है वो नॉर्मल होता है। जो एंगल बिटवीन इरिस और लेंस होता है वो भी ओपन होता है, ट्रैबिकुलर मैशवर्क भी ब्लॉक नहीं हुआ होता है, बट जो ऑप्टिक नर्व है वो किसी कारण की वजह से डैमेज हो जाती है। उसकी वजह से क्या होता है, जो आई साइड है वो धीरे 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 लॉस हो रही होती है, तो उसको हम कहते हैं नॉर्मल टेंशन ग्लोकोमा। अब यहाँ पे है clinical manifestation open angle glaucoma के। ऑप्टिक नर्व जो है वो डैमेज हो जाती है, विजुअल फील्ड जो है वो डिफेक्ट हो जाता है, आईओपी में फ्लक्चुएशन आ जाता है, ठीक है। जो आईओपी है वो 21 एम एम एच जी से ज़्यादा हो जाता है। वैसे नॉर्मल रेंज जो होती है एम एम उसकी आईओपी की वो होती है 15 टू 20 एम एम एच जी। ये बहुत ही मोस्ट आस्क्ड एम सी क्यू होता है एग्जाम्स का कि नॉर्मल वैल्यू क्या होती है आईओपी की, तो 15 से 20 एम एम एच जी वाला करेक्ट ऑप्शन है। फिर नेक्स्ट है इसमें ऑक्यूलर जो पेन है वो होता है एंगल क्लोजर ग्लूकोमा में फर्स्ट है प्रोग्रेसिव विजुअल इम्पेयरमेंट, जो विजुअल इम्पेयरमेंट होने लग जाती है वो, फिर है पेरियोकुलर पेन, फिर है कंजेनाइटल हाइपरेमिया, फिर है congestion, pain, nausea, vomiting, bradycardia, profuse sweating, reduce central visual acuity, elevated IOP, ये सब है एंगल क्लोजर ग्लोकोमा के क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, जिसको हम साइनो सिम्टम्स भी कहते हैं। नेक्स्ट है corneal oedema, pupils vertically oval हो जाते हैं, fixed in a semi dilated position. इसके जो डायग्नोस्टिक इवेलुएशन है वो हम देखेंगे। हिस्ट्री कलेक्शन, फिजिकल एग्जामिनेशन हर डिजीज कंडीशन में होता है। टोनोमेट्री आईओपी को मेजर करने के लिए होता है। ऑप्थेल्मोस्कोपी ऑप्टिक नर्व को इंस्पेक्ट करने के लिए होता है। गोनियोस्कोपी जो होता है वो एंगल जो होते हैं, जैसे इरिस लेंस के बीच में जो एंगल होता है वो चेक करता है, और ट्रैबिकुलर मैशवर्क वगैरह जो चेक करता है वो गोनियोस्कोपी करता है। नेक्स्ट है पेरीमेट्री, वो असेस करता है विजुअल फील्ड को। सो मेडिकल मैनेजमेंट है, उसमें पहला है टॉपिकल मायोटिक्स दी जाती है, स्पेशली जो ग्लोकोमा होता है उसमें ही दी जाती है टॉपिकल मायोटिक्स, ठीक है। और फिर है एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन दी जाती है एलर्जी के लिए, ठीक है। और ये क्या करती है, ये वाली दवाइयाँ जो कैनाल और क्लैम है, जो ट्रेबिकुलर मैशवर्क जिसको लीड करता है उसको ओपन करता है, और जो ड्रेनेज है, एक्वस ह्यूमर है, जो फ्लूइड है, एक्वस ह्यूमर फ्लूइड है, उसको ड्रेन करता है, ठीक है, बाहर निकालता है। नेक्स्ट जो हम देते हैं वो है बीटा ब्लॉकर्स और अल्फा एड्रीनर्जिक एजेंट्स। फिर है ओरल कार्बोनिक एनहाइड्रेस इनहिबिटर्स, फिर है oral osmotic diuretics, example osmoglyn, फिर है ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स इंट्रावेनस मैनिटोल, ठीक है। ये हो गए मेडिकल मैनेजमेंट। और जिनको मैंने हाईलाइट कर रखा वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और कुछ लिखो ना लिखो, ये तो लिखने ही पड़ेंगे। फिर हम नेक्स्ट देखेंगे हम surgical management. So surgical management में पहला है ले, लेजर ट्रेबिकुलोप्लास्टी। तो जो भी ट्रेबिकुलर मैशवर्क में ब्लॉकेज होता है वहाँ पे क्या करते हैं, उस ब्लॉकेज को ये बंद कर देते हैं और जो आगे का रास्ता है मतलब फ्लूइड का फ्लो होने का वो ओपन हो जाता है, ठीक है। ये होता है ट्रेबिकुलर प्लास्टी में। नेक्स्ट है लेज़र इरिडोटोमी, ठीक है। इसमें क्या होता है, ओपनिंग की जाती है इरिस, इरिस में, मतलब एक ओपनिंग की जाती है जो ताकि जो भी जो प्यूपिलरी ब्लॉकेज है उसको ओपन किया जाए, ठीक है। इरिस में ओपनिंग हो रही है तो जब भी टॉमी यूज़ होता है उसके लिए ओपनिंग मतलब समझ आना चाहिए कि ओपनिंग हो रही है, ठीक है। उसके बाद है ट्रेबिकुलोटॉमी, इसमें भी टॉमी आ रहा है तो इसमें जो फिल्टरिंग टेक्निक मतलब जो वो होता है उसको रिमूव किया जाता है, ट्रेबिकुलर मैशवर्क को रिमूव किया जाता है, ठीक है। एक्टोमी मतलब होता है रिमूव करना, तो जो ट्रेबिकुलर मैशवर्क वाला पार्ट है उसी को रिमूव कर दिया जाता है। फिर लास्ट है ड्रेनेज इम्प्लांट और shunt are open tubes implanted in the anterior chamber to an attach plate in the congenital sac, ठीक है। पर जो हाईलाइट वाले पार्ट है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप उसको पढ़ोगे तो आपको फुल मार्क्स मिलने वाले हैं। नेक्स्ट है nursing management. As a nurse आप क्या क्या मैनेजमेंट कर सकते हो वो ये आपको लिखना है, ठीक है, नर्सिंग मैनेजमेंट में। यहाँ पे होता हमारा टॉपिक ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही है तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें।